तो दोस्तों जो सबसे पहले अपडेट निकल कर आया व्हाट्सएप की तरफ से वो है आर्काइव्ड का, जो कि पहले हमारा आर्काइव्ड करा हुआ कोई भी कॉन्टैक्ट होता था तो हम सोचते थे ऊपर नहीं आना चाहिए, कोई भी चैट या मैसेज करें। लेकिन जब हम मैसेज करते थे कि उस बंदे को जिसका नाम हमने आर्काइव्ड कर रखा है तो वो तुरंत ही ऊपर आ जाता था। जैसे कि मैं आपको करके दिखा देता हूँ, यहाँ से मैंने मैसेज किया तो जैसे मैं मैसेज करूँगा तो वो ऊपर ही आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे हाइड रहेगा। लेकिन पहले क्या होता था, हाइड नहीं रहता था, वो नीचे से ऊपर को ओपन ही शो हो जाता था। ये बहुत ही अच्छा अपडेट आया है इसका। जैसे कि आपने देखा ही होगा, ये अंदर ही रहेगा जब तक हम शो नहीं करेंगे इसे, जब तक ये बाहर ही नहीं आएगा। यहाँ से आर्काइव दिखा देगा कि एक मैसेज आया हुआ है। सिंपली बहुत ही अच्छा अपडेट है व्हाट्सएप की तरफ से। चलिए अब दूसरे अपडेट की तरफ चलते हैं हम। तो अगला अपडेट जो आ रहा है दोस्तों, ये आ रहा है लिंक्ड डिवाइस का, जो हमारा डेस्कटॉप साइट पे या लैपटॉप साइट पे व्हाट्सएप वेब सर्च करके हमारा जो क्यूआर कोड आता है उसको स्कैन कर लेते हैं हम। सिंपली उसको स्कैन करने के बाद हम एक टाइम में दो जगह व्हाट्सएप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हमारे फ़ोन में भी और लैपटॉप या कंप्यूटर पीसी वगैरह में भी हम एक टाइम में यूज़ कर सकते हैं। इसमें अच्छा अपडेट ये है कि अब ये जो लिंक करते हैं हम, ये बहुत लंबे समय तक रहता है, एकदम से नहीं हटता है। जैसे कि पहले होता था कि कुछ ही टाइम के लिए रहता था और दूसरे फ़ोन से भी एकदम हट जाता था। जैसे हम फ़ोन बंद करते हैं या डाटा बंद करते हैं तो ये हट जाता था, लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये काफ़ी टाइम तक चलेगा और जब तक आप नेट ऑफ करोगे या नेट ऑफ नहीं करते हो फिर भी ये ऐसे ही रहने वाला है। इसका बहुत ही अच्छा अपडेट आया है दोस्तों। जैसे कि आप सिंपली यहाँ से स्कैन कर सकते हैं अपना फिंगरप्रिंट लगा के अनलॉक करके, और जैसे ही आप अनलॉक करने के बाद अपना फिंगर लगाएंगे तो इसे लिंक कर लेंगे कोई भी डिवाइस के साथ, जैसे लैपटॉप, कंप्यूटर, मतलब जहां आप करना चाहते हैं। दोस्तों जो अगला अपडेट निकल कर आया है वो व्हाट्सएप का है। जो व्हाट्सएप की सेटिंग में जाती है हम साइड में, जब हमें ये क्यूआर कोड का ऑप्शन दिखता है तो इसका मतलब बहुत बड़ा होता है दोस्तों। बहुत से लोगों ने इस पर नोटिस भी नहीं किया होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक कोड आ जाएगा और साइड में स्कैन का आ जाएगा। जैसे ये स्कैन और कोड का क्या मतलब है दोस्तों, मैं आपको बता दूँ, समझिए। जैसे कोई भी दोस्त या कोई भी पर्सन हमें मिलता है, वो कहता है यार मेरा नंबर ऐड कर लो, लो व्हाट्सअप नंबर ले लो मुझसे, तो आपको डायल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप जैसे ही उससे कहेंगे कि आप अपना क्यूआर कोड खोलो व्हाट्सएप वाला, और आपको सिंपली यहाँ पर स्कैन वाले क्लिक बटन पे क्लिक करके सिंपली उसके क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है और अब वो नंबर अपडेट हो जाएगा। चलिए मैं सिंपली आपको करके दिखा देता हूँ एक फॉर एग्जांपल। जैसे कि मैंने एक दूसरा फ़ोन ले लिया है, उसमें क्यूआर कोड है और मैं सिंपली यहाँ पे क्यूआर कोड पे क्लिक करूँगा स्कैन करने के लिए, तो आप देख सकते हैं नंबर आ गया है और ये ऐड होने लगा है। सिंपली आप इसी तरीके से जैसे नीचे ऐड का ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली ये एकदम ऐड वाले ऑप्शन में पहुंच जाएगा और वहाँ से आप सेव कर सकते हैं बहुत ईजिली तरीके से।
ये एक बहुत ही अच्छा अपडेट आया है व्हाट्सएप की तरफ से और बहुत आसानी रहती है लोगों को नंबर ऐड करने में, ताकि गलत भी हो सकते हैं, नहीं होते हैं, लेकिन इसमें कोई गलत होने का मतलब ही नहीं है। दोस्तों आपको ट्रिक कैसी लगी और ये फीचर कैसे लगे, आई होप आपको बहुत अच्छे लगे होंगे। प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। इसी तरह से मैं अपडेट वाले ऑप्शंस और साथ ही साथ ट्रिक्स इसी तरह की लाते रहता हूँ। प्लीज़ सपोर्ट करना दोस्तों। जब तक के लिए बाय बाय।